नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल ऑल Technical Solution में। तो दोस्तों, अगर आप जियो का सिम इस्तेमाल कर रहे हो और आपको अगर इंटरनेट का स्पीड अगर कम आ रहा है तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं एक ऐसी सेटिंग बताने वाला हूँ जिसके इस्तेमाल करने से आपके जियो का इंटरनेट का स्पीड इतना ज़्यादा दौड़ेगा कि आप खुद भी यकीन नहीं कर पाओगे। तो दोस्तों आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट किए बिना मैं सीधा अपने वीडियो को शुरुआत करता हूँ। तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे आपके मोबाइल में जो सेटिंग का ऑप्शन है वहाँ पे आपको जाना होगा। उसके बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस आएंगे, लेकिन आपको यहाँ पे मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन यहाँ पे ढूंढना होगा। तो दोस्तों ये अलग-अलग मोबाइल में अलग-अलग जगह पे हो सकता है। तो दोस्तों आप अपने मोबाइल के हिसाब से जहाँ भी आपको मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन मिल रहा है वहाँ पे आप इसे ढूंढ लीजिए। तो मुझे यहाँ पे कनेक्शंस में जाना होगा क्योंकि मेरे पास सैमसंग का मोबाइल है। तो दोस्तों कनेक्शन में जाने के बाद मुझे यहाँ पे मोबाइल नेटवर्क्स का ऑप्शन मिल गया है, तो मैं यहाँ पे मोबाइल नेटवर्क्स पे क्लिक करके लेता हूँ। वहाँ पे जाने के बाद दोस्तों मुझे यहाँ पे एक्सेस पॉइंट नेम्स ऐसा एक ऑप्शन मिल रहा है, तो मैं यहाँ पे एक्सेस पॉइंट नेम्स पे क्लिक करके लेता हूँ। तो दोस्तों उसके बाद आपके मोबाइल में जो भी एक्सेस पॉइंट अभी चल रही है, जो भी वर्किंग में है, उनकी लिस्ट यहाँ पे आपको देखने को मिलने वाली है। तो आपको सिंपली क्या करना है, आपको एक नया एक्सेस पॉइंट यहाँ पे मैन्युअली ऐड करना है। तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पे आपको ऐड का ऑप्शन मिल रहा होगा, लेकिन दोस्तों यहाँ पे अलग मोबाइल में आपको प्लस का साइन ऐसा भी मिल सकता है या न्यू एपीएन ऐसा भी एक ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल सकता है। आपके मोबाइल में जिस तरह का ऑप्शन आ रहा है तो आप वहाँ से एक नया एपीएन ऐड कर दीजिए। तो मैं यहाँ पे ऐड पे क्लिक करके देता हूँ। तो दोस्तों ऐड पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का एक फॉर्म टाइप पेज यहाँ पे आने वाला है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे सारे डिटेल्स जैसे कि मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ, वहाँ पे आपको सिर्फ यहाँ पे फिलअप करते जाना है। उसके बाद आपका इंटरनेट का स्पीड यहाँ पे बढ़ने वाला है। तो यहाँ पे सबसे ऊपर आपको नेम का ऑप्शन मिल रहा है, तो हम यहाँ पे नेम पे क्लिक करके लेते हैं। और दोस्तों यहाँ पे मुझे टाइप करना होगा जियो, तो यहाँ पे जे कैपिटल है, उसके बाद स्पेस नेट, तो यहाँ पे नेट का जो एन है वो भी यहाँ पे कैपिटल रहने वाला है। उसके बाद फिर से स्पेस वी एस पी एल, तो दोस्तों ये वी एस पी एल पूरा स्मॉल में है। उसके बाद डॉट जियो, तो यहाँ पे V S P L dot Jio ये पूरा स्मॉल में है। और उसके बाद दोस्तों स्पेस स्मॉल यक्स ट्वेंटी वन ऐसा आपको टाइप करके लेना है और इसे ओके करके सेव करके लेना है। तो उसके बाद दोस्तों आपके सामने एपीएन का एक ऑप्शन आ रहा है, तो आपको यहाँ पे एपीएन पे क्लिक करके लेना है। और उसके बाद आपको यहाँ पे टाइप करना है दोस्तों Jio net space W W W dot com. तो दोस्तों आपको यहाँ पे सारे लेटर स्मॉल में रखने हैं और उसके बाद ओके करके इसे सेव कर लीजिए। तो उसके बाद दोस्तों आपको प्रॉक्सी not set ही रखना है, पोर्ट not set ही रखना है, सीधा यूज़र नेम पे जाना है। तो मैं यहाँ पे यूज़र नेम पे क्लिक करके लेता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों आपको यूज़र नेम पे टाइप करना होगा एक्स ट्वेंटी वन स्पेस जियो और इसे हम यहाँ पे क्लिक करके लेते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको पासवर्ड को भी यहाँ पे not set ही रखना है, सीधा आपको सर्वर पे जाना है। तो दोस्तों सर्वर पे जाने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे टाइप करना है W W W dot Google dot com.
और इसे यहाँ पे ओके करके सेव करके लेना है। तो उसके बाद दोस्तों आपको चार पांच सेटिंग में यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, आपको सीधा जाना है ऑथेंटिकेशन टाइप पे। वहाँ पे जाने के बाद आपको यहाँ पे सी एच ए पी का जो थ्री नंबर पे ऑप्शन मिल रहा है उसे आपको यहाँ पे क्लिक करके लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है ए पी एन टाइप पे। तो मैं यहाँ पे ए पी एन टाइप पे क्लिक करके लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आपको अगर ऑप्शन सिलेक्ट करने के ऑप्शंस अगर आते तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा डिफ़ॉल्ट, एस यू पी एल और नेट, ये तीन ऑप्शंस आपको सिलेक्ट करने होंगे। लेकिन आपको यहाँ पे सिलेक्ट करने के ऑप्शन नहीं आते तो आपको इन तीन ऑप्शंस को सिंपली यहाँ पे टाइप करके लेना होगा, जैसे कि मैंने आपको अभी अभी बताया। तो ये तीन ऑप्शन है डिफ़ॉल्ट, उसके बाद मैं यहाँ पे कॉमा देता हूँ, S U P L comma net. तो ये मैंने टाइप करके लिया है। आपके मोबाइल में अगर पहले से आते हैं तो आप इन तीनों को यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए और उसके बाद ओके पे क्लिक कर लीजिए। तो उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे ए पी एन प्रोटोकॉल का ऑप्शन मिलने वाला है। वहाँ पे आपको जाके यहाँ पे I P version four slash I P version six जो सबसे लास्ट में आपको मिल रहा है उसे आपको यहाँ पे सिलेक्ट करके लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे A P N roaming protocol का ऑप्शन मिलने वाला है। वहाँ पे भी आपको क्लिक करके I P version four slash I P version six यहाँ पे सिलेक्ट करके लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको बियरर का ऑप्शन मिलने वाला है, तो आप बियरर पे क्लिक करके लीजिए। और दोस्तों यहाँ पे आपको दो नंबर पे जो एल टी ई का ऑप्शन मिलने वाला है आप उसे यहाँ पे सिलेक्ट करके लीजिए। और उसके बाद दोस्तों आप ओके करके इस सेटिंग को यहाँ पे सेव कर लीजिए। तो सेव करने के लिए आपको यहाँ पे क्या करना होगा, आपको यहाँ पे थ्री डॉट्स का जो ऑप्शन मिल रहा है वहाँ पे आपको क्लिक करके इसे यहाँ पे सेव करके लेना है। तो दोस्तों सेव करने के बाद आपके मोबाइल में दो नंबर पे ये सेटिंग आ गया है, तो आपको इस सेटिंग को यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। और इसके बाद दोस्तों आप इंटरनेट यहाँ पे स्टार्ट करके देखिए, यूज़ करके देखिए। तो दोस्तों अगर आपका स्पीड बढ़ता है और आपको अगर ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को आप लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और आपने अभी तक भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। वंदे मातरम।